दोस्तों, इस वीडियो में मैं पांच ऐसा Ad Network के बारे में बात करने वाला हूं जो कि आप अपना यूआरएल Shortner Website में यूज कर सकते हो या तो आप कंटेंट Downloading Website में भी यूज कर सकते हो। ये जो नेटवर्क है ये बहुत सालों से रन हो रहा है एंड अभी भी पेमेंट दे रहा है। इसमें से मैं सारा नेटवर्क ट्राई कर चुका हूं एंड सभी में पेमेंट मिलता है एंड टाइमली पेमेंट भी मिलता है। So without further wasting your time, let's get started. Number fifth पे जो Ad Network आता है उसका नाम है पॉप कैश। सो ये है पॉप कैश का website, जैसे कि आप देख सकते हो the pop under network. So pop cash जो एड प्रोवाइड करता है वो ओनली पॉप अंडर एड ही प्रोवाइड करता है। तो इसका पहले ई CPM के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको पॉइंट टू डॉलर से पॉइंट थ्री डॉलर के लमसम मुझे ई CPM मिला था। सो ये काफ़ी अच्छा Ad Network है, आप ट्राई करके देख सकते हो। अब बात करते हैं इसका payment method and minimum pay out rate. So यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो PayPal, Paxum, Skrill, web money, Payoneer, Perfect Money, Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin, USDT, ये सभी ऑप्शन अवेलेबल है पेमेंट मेथड में। सो आप किसी भी ऑप्शन को चूज करके विड्रॉअल ले सकते हो। यहाँ पे मिनिमम जो विड्रॉअल, अ, रिक्वायरमेंट है वो टेन डॉलर है और यहाँ पे अगर पेनियर से लेते हो तो फिफ्टी डॉलर मिनिमम विड्रॉअल रेट है। बिटकॉइन में देख, देख सकते हो 150 एंड इथेरियम में भी 150 एंड अलग-अलग फीस है, यहाँ पे फीस भी क्लियरली मेंशन किया गया है। सो, ये एक ट्रस्टेड Ad Network है, आप इसको यूज कर सकते हो अपना यूआरएल Shortner Website या तो content Downloading Website. So let's move on to our next Ad Network जिसका नाम है प्रोपेल एड्स डॉट कॉम। सो ये देख सकते हो प्रोपेल एड्स डॉट कॉम का website. यहाँ पे जो बिडिंग चलता है वो CPC, CPA, CPM, AI based and smart bidding चलता है। सो, यहाँ पे आपको various types of ad format मिल जाता है, जैसे कि पॉप अंडर एड फॉर्मेट मिल जाता है, पुश नोटिफिकेशन मिल जाता है, इन पेज पुश नोटिफिकेशन फॉर्मेट भी यहाँ पे मिल जाता है, इंटरस्टिशियल एड फॉर्मेट भी यहाँ पे मिल जाता है। सो बेसिकली ये भी एक पॉप अंडर Ad Network है एंड यहाँ पे डिफरेंट तरीके का एड फॉर्मेट आपको देखने को मिल जाता है। मोनीटैग करके ऐसे करके आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे मिनिमम जो विड्रॉल है ये ट्वेंटी डॉलर है। पेनियर अकाउंट से विड्रॉ करते हो ट्वेंटी डॉलर है। ट्वेंटी डॉलर अगर आपके अकाउंट में हो जाता है तो आप विड्रॉ कर सकते हो। इसमें और भी विड्रॉल मेथड है, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। सो, यहाँ पे देख सकते हो ये सभी पेमेंट मेथड आपको प्रोपेल एड्स डॉट कॉम के अंदर देखने को मिलता है। अगर आप इंडिया से हो तो बिल्कुल ही पेनियर से विड्रॉल ले सकते हो, पेपल से भी विड्रॉल ले सकते हो। इसके अलावा आपको स्क्रील ऑप्शन देखने को मिलता है, वेट ट्रांसफ़र देखने को यहाँ पे मिल जाता है, वेब मनी का ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मगर इंडिया से हो तो मैं रिकमेंड करूँगा पेनियर एंड पेपल से ही विड्रॉ करो, जिसमें मिनिमम विड्रॉल रेट ट्वेंटी डॉलर है। ये भी काफ़ी अच्छा Ad Network है, तो आप इस Ad Network को ट्राई कर सकते हो। So let's move on to our next ad network, जिसका नाम है ए एड्स। ए एड्स एक काफ़ी अच्छा क्रिप्टो करेंसी Ad Network है। यहाँ पे आपको basically banner and display ad ही देखने को मिलता है। यहाँ पे कोई भी तरीके का पॉप एड्स देखने को नहीं मिलता है, इसीलिए मैं इसको इस लिस्ट में थर्ड पोजीशन पे रखा। इसमें हालांकि बहुत ज़्यादा अर्निंग तो नहीं होता है पॉप एड्स की तरह, मगर ये जो Ad Network है ये बैनर एड्स शो करता है, इसीलिए इसको मैं थर्ड पोजीशन में इसको रखा। बेसिकली इसको, इसका जो एवरेज CPM रेट है वो पॉइंट नाइन वन यहाँ पे दिखा रहा है, मगर, मगर इतना एक्सपेक्ट मत करो, इतना नहीं मिलता है बिल्कुल ही। वो डिपेंड करता है आपका वेबसाइट के कैटेगरी के ऊपर, आपके जो ट्रैफिक आ रहा है वो कितना परसेंट यूनिक है और किस कंट्री से ट्रैफिक आ रहा है, उसके ऊपर बेस करके ही आपको CPM रेट देखने को मिलता है। सो बेसिकली अगर आपको बैनर एंड डिस्प्ले एड चाहिए तो आप इस क्रिप्टो करेंसी Ad Network को यूज़ कर सकते हो। ये एक trusted crypto currency ad network है जो कि मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो, सो जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ से बहुत बार विड्रॉ भी ले चुका हूँ। तो ये एक ट्रस्टेड Ad Network है, आप इस Ad Network को यूज़ कर सकते हो as a banner and display ad network के हिसाब से। मगर CPM रेट आप उतना ज़्यादा पॉप एड्स में जितना CPM रेट मिलता है उतना ज़्यादा एक्सपेक्ट इस Ad Network से तो मत ही करो। और यहाँ पे जो मिनिमम विड्रॉल अमाउंट है वो है point zero zero one B T C.
एंड इसमें आप आ, अपना जो वॉलेट है, वॉलेट में क्रिप्टो करेंसी वॉलेट आपको बनाना होगा, तो उस वॉलेट में आप विड्रॉल ले सकते हो एंड वहाँ से बैंक ट्रांसफ़र करके विड्रॉल ले सकते हो। कैसे विड्रॉल प्रोसेस है उसका ऑलरेडी मैं चैनल पे वीडियो बना के रखा, आई बटन पे एंड डिस्क्रिप्शन पे भी मैं लिंक डाल दूंगा। सो, ये एक काफ़ी ट्रस्टेड एंड अच्छा एड नेटवर्क है एंड बहुत दिनों से ये पेमेंट दे रहा है, इसीलिए मैं इसको थर्ड पोजीशन पे रखा। So let's move on to our next ad network जिसका नाम है pop ads dot net. So ये एक प्योरली पॉप एड नेटवर्क है एंड इस एड नेटवर्क का यूएसपी यही है कि ये बहुत सालों से काम कर रहा है एंड ये मार्केट में बहुत सालों से पेमेंट दे रहा है एंड इसमें मिनिमम जो पे आउट रेट है फाइव डॉलर है एंड उसमें भी आपको कोई भी विड्रॉल चार्ज वगैरह नहीं काटता है। सो, ये ही ये इस एड नेटवर्क का यूएसपी है एंड इसको सेकेंड पोजीशन पे मैं रखा क्योंकि इसमें कोई भी विड्रॉल फीस नहीं लगता है। तो इसमें लॉगिन करके मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि मेरा अकाउंट मैं लॉगिन कर चुका हूँ यहाँ पे और यहाँ पे विड्रॉल मेथड आप देख सकते हो, पेपाल से विड्रॉल ले सकते हो, डायरेक्ट स्विफ्ट ट्रांसफ़र पे विड्रॉल ले सकते हो, direct transfer to debit credit card पे ले सकते हो, कैपिटलाइज्ड अकाउंट पे ले सकते हो एंड ये सारे का सारा ऑप्शंस आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे पेटीएम ऑप्शंस भी ऐड किया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो पेटीएम का ऑप्शंस भी आ चुका है, मगर यहाँ पे विड्रॉल अमाउंट थोड़ा ज़्यादा है। अगर आप पेटीएम में विड्रॉल लेना चाहते हो तो भी आप यहाँ से ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं जो मेथड बेसिकली यहाँ पे चूज़ करके रखा वो है पेपाल, जिसमें कि आपको मिनिमम जो विड्रॉल अमाउंट है फाइव डॉलर है। सो मिनिमम फाइव डॉलर अगर आपके अकाउंट में हो जाएगा तो आप पेपाल अकाउंट से विड्रॉल ले सकते हो। तो ये एक काफ़ी ट्रस्टेड एड नेटवर्क है एंड बहुत सालों से चल रहा है, इसीलिए मैं इसको सेकेंड पोजीशन पे रखा एंड इसमें आपको पेमेंट बिल्कुल ही मिलता है, कोई भी पेमेंट में अभी तक मुझे इशू नहीं मिला है। Last ad network but not the least one, जिसका नाम है Adsterra dot com. Adsterra dot com एक ग्लोबल एड नेटवर्क है। एस्ट्रा एड नेटवर्क में basically CPA based ad ही चलता है। यहाँ पे CPM रेट के बारे में बिल्कुल ही नहीं बात करेंगे, क्योंकि अगर आपके साइट में कॉस्ट पर एक्शन हो रहा है, मतलब कोई भी एड्स को क्लिक करके अगर कोई फॉर्म दिया तो उसको कोई फिलअप कर दिया तो आपको अच्छा खासा यहाँ पे सीपीए रेट देता है। अच्छा, यहाँ पे मैं स्टैटिस्टिक्स दिखा देता हूँ, छोटा सा स्टैटिस्टिक्स दिखा देता हूँ। सो, यहाँ पे देख सकते हो इंप्रेशन ओनली 8 आया और CPM रेट देखो 3.4। यहाँ पे CPM बता रहा है, मगर एक्चुअल में ये नेटवर्क सीपीए बेस्ड नेटवर्क है। कॉस्ट पर एक्शन, मान लो कोई भी यूजर आपके एड्स में क्लिक किया, उसके बाद कोई फॉर्म या सर्वे दे दिया, उसको अगर वो फिलअप करता है तभी आपको अच्छा CPM मिलेगा, और अगर नहीं फिलअप करता है वो भाग जाता है तो आपको CPM बहुत कम मिलता है। सो, ये डिपेंड करता है। सो, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे 16 इंप्रेशन है, मगर CPM रेट देखो 0.011 मिला। यहाँ पे 8 इंप्रेशन है और यहाँ पे CPM रेट देखो 3.4। सो, ऐसा CPM तभी आपको मिलेगा जब कॉस्ट पर एक्शन होगा। सो, ये Ad Network काफ़ी अच्छा Ad Network है। अगर आपके यूज़र सही है तो आप बिल्कुल ही इस Ad Network को ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं इसका मिनिमम पे आउट रेट के बारे में। सो, यहाँ पे देख सकते हो इस Ad Network का जो मिनिमम पे आउट रेट है यहाँ पे लिस्ट किया गया है। यहाँ पे पेपल ऑप्शन जो अगर आप चूज करते हो तो उसमें आपको इंस्टेंट पेमेंट मिलेगा एंड इसमें आपको हंड्रेड डॉलर मिनिमम आपके अकाउंट में होना चाहिए तभी आपको विड्रॉल मिलेगा। और यहाँ पे फीस भी मेंशन किया गया है up to five to four percent pay out sum का फाइव टू फोर परसेंट यहाँ पे आ, फीस भी लगता है। इसके बाद इसमें जो मिनिमम पे आउट रेट है वो है वेब मनी से अगर आप पेमेंट उठाते हो तो फाइव डॉलर में भी आप पेमेंट उठा सकते हो। पिक्सम से अगर पेमेंट उठाते हो तो फाइव डॉलर में पेमेंट उठा सकते हो। वेट ट्रांसफर से लेते हो तो थाउजेंड डॉलर होना चाहिए आपके अकाउंट में। बिटकॉइन में अगर उठाते हो तो हंड्रेड डॉलर एंड यूएसडी से अगर उठाते हो टेथर ऑप्शन है यहाँ पे तो हंड्रेड डॉलर आपके अकाउंट में होना चाहिए। सो, यहाँ पे जो मिनिमम पे आउट रेट है वो फाइव डॉलर है एंड वेब मनी से आप इसको यूज़ कर सकते हो। बेसिकली मैं पेपल यूज़ करता हूँ, इसीलिए मैं हंड्रेड डॉलर में पेमेंट लेता हूँ। एस्ट्रा एक अच्छा एंड ट्रस्टेड नेटवर्क है, तो आप बिल्कुल ही एस्ट्रा को ट्राई कर सकते हो। सो आई होप के इस वीडियो से आप लोगों को पता चल चुका है टॉप फाइव Ad Network जो कि आप अपना URL shortener website and content downloading website में यूज कर सकते हो। अगर कोई भी Ad Network के बारे में डिटेल में रिव्यू वीडियो चाहिए तो आप बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हो, मैं ट्राई करूंगा उसका डिटेल रिव्यू वीडियो लाने का। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए and tech for you channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और भी किसी एक्साइटिंग वीडियो के साथ। Till then have a great day, bye bye and take care.